सूक्ष्म शिक्षण की पाठ योजना में मैं vaishali आपको गणित विषय के लिए प्रस्तावना कौशल का प्लान बनाकर दिखाऊँगी। तो आइए देखते हैं हमें ये किस प्रकार बनाना है। सबसे पहले हमें डालना है दिनांक, कक्षा आठ से ये टॉपिक लिया है, वादन, विषय गणित, उप विषय रेखा गणित और समयावधि पाँच से सात मिनट। प्रकरण डालेंगे, लेकिन प्रकरण अभी नोट डाउन नहीं करेंगे। इसके बाद हम तीन तालिका बनाएँगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापिका क्रियाएं, छात्र छात्राएं क्रियाएं। पहला प्रश्न होगा, छात्रों आप पढ़ने के लिए कहाँ जाते हैं? तो हम पढ़ने के लिए विद्यालय जाते हैं। दूसरा प्रश्न होगा, विद्यालय में आपको कौन पढ़ाता है? विद्यालय में हमें अध्यापक पढ़ाते हैं। तीसरा प्रश्न है, अध्यापक पढ़ाने के लिए किन सामग्रियों का को प्रयोग में लेते हैं? तो अध्यापक पढ़ाने के लिए चौक, डस्टर, श्यामपट्ट आदि सामग्रियों को प्रयोग में लेते हैं। चौथा प्रश्न है, श्यामपट्ट की आकृति कैसी होती है? श्यामपट्ट की आकृति आयताकार होती है। पांचवा प्रश्न है, आयत के बारे में आप क्या जानते हैं? तो ये समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा, बच्चे नहीं बता पाएंगे। यहीं से हमारा टॉपिक निकल जाएगा और उद्देश्य कथन लिखेंगे, विद्यार्थियों आज हम आयत का विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। अब उद्देश्य कथन बताने के बाद अब आयत जो हमारा टॉपिक मिल गया है उसको हम प्रकरण पर लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि प्रस्तावना कौशल हमेशा व्याख्यान कौशल से या टॉपिक बताने से पहले पूछे गए प्रश्न होते हैं। तो प्रश्न पूछने के बाद जब हमें टॉपिक मिल जाता है उसके बाद हम प्रकरण लिखते हैं। बाएं पेज में हम निरीक्षण तालिका बनाएंगे जिसमें कॉलम्स होंगे क्रम संख्या, घटक, मिलान चिन्ह, बहुत कम, कम, औसत, अच्छा, बहुत अच्छा। इसमें सात घटक हैं। पहला, छात्रों के पूर्व ज्ञान का प्रयोग किया गया। दूसरा प्रश्न श्रृंखलाबद्ध थे, प्रश्नों को मूल पाठ से जोड़ा गया। प्रस्तावना अवधि का विस्तार समुचित था, प्रश्नों का सही उत्तर दिया गया, प्रश्नों में सजगता और रुचि थी और शिक्षक के स्वरों की प्रभावशीलता। इस तालिका को बंद कर देंगे, सुझाव डालेंगे और निरीक्षक हस्ताक्षर डालेंगे। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये प्रस्तावना कौशल समझ आया होगा। Thank you.